पक्षिना बच्चा थारीके आपने पंदर्मी ओगस्ट ओगने सो सूर्तालिस ना रोज एक बंद एवा बंधियार वातावर्ण माथी मुक्त थाया जेने आपने स्वतंतरता दिवस कहो और आपने पांखना जोरे हवामा उडवाला गया उपर गया नीचे गया और आपने एक वर्तूल बनावियू जे वर्तूल ने आपने बंधारन कईयू आपने बंधारन स्विकार वानो दिवस ए 26 मी चानिवारी ओगनी सो पचांस स्वतंतर थाया एटले के मुक्त थाया पंदर मी ओगस्ट है बना आपने तंतर गोठववानो बाकी हतूं ए गोठवायूं 26 जानिवारी ओगनी सो पचास ना दिवसे क्या सुधी ब्रिटिश सरकारना काईदा ओहे ठढ़ता अपने 21 तोपोनी सलामी साथे भारती राष्ट ध्वजने लहरातो करवानू सदभाग्य प्राप्त थायूं भारतना प्रतम राष्टपती डोक्टर राजिंतर प्रसाज जी ने 26 मी जानीवारी ओगनी सो पचास थी राष्ट्र प्रजासत्ताक राष्ट तरीके उलकायूं और एटले 26 जानीवारी ने इंडियन रीपब्लिक डे एटले के भारती अगनतंत्र दिवस एटले के भारती अप्रजासत्ताक दीन तरीके घोशित करवाम आवयूं आपने मुक्त थाया, ने मुक्त थाया पची, कितलो ये समय सुधी, गड मथल मा राया, शू करीशू, घर चलावा हुछे, केम चलावीशू, आतो यू होतू, कत्या सुधी, आपना घर मा कोई रहतू होतू, हवे ये आपनी उपर शाषन करवानू, शिखी गया, आता ने लो शूर्तालीस, आने आउगनी सो पचास वर्ष नो गाळो, ये वच्चे नो जे अंतराल, ये आपने बंधारन खडवा मा, शू करीशू ने शू नहीं करिये, ये नक्की करवा मा वितावयो, आने परीना में आज चिम्मोतेर मों प्रजासत्ता दीन आपने उज्वीराया च आज थी चिम्मोतेर वर्ष पेला, अखिकत मा तारिक 24 मी जानिवारी ओगनी सो पचास न रोज, 308 सब्ध्यो साथेनी सम्विधान सभाद्वारा बे नकलो साथेना बंधारन मा सईयो थाई, आज चरिये थशे क्या बन्ने नकलो हाथे लखे लिए हती, आहस्त लिखित नकलो मा थी, एक हिंदी मा हाती और एक अंग्रेजी मा हाती, यले का आपरू बंधारन शरुवात्मा अस्ताक्षर मा लखायों, हाँ, भारत ना नीजी सोभाव प्रमाणे, ये वक्ते पन आंगे घणी चर्चा ओ ठैली, और खना बदा सुधारा ओपन आम आविला, आने सैथायाना बे दिवस बाद, 26 मी जानिवारिये, बंधारन नो स्विकार करी, गणतंत्र भारत नो राष्ट द्वज लेरायों, गण एकले समू, आ समूनू तंत्र हतूं, एकले ने गणतंत्र करूं, आने प्रजासत्ता करवानी चे, प्रजाद्वारा, प्रजा माटे और प्रजानू शाषन ए प्रजासत्ता, इतला माटे ने प्रजासत्ता करें गिन कहेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंग भारतीय स्वतंत्रता धारो उगणी सो सुर्तालीस ए पार्लामेंट ओफ युनाइटेड किंग्डम ना एक्ट मा पसार थायो आने तेने ब्रिटिश इंडिया ना बे स्वतंत्र आधिपत्य धारावता बांग करया बंधारणिया राष्ट्र तरिके ना भारत नी घुष्णा ब्रिटिश राष्ट्रवडा जियोर्ज चठ्था आने भारत ना गवर्नर जनरल माउंट बेठल नी नेगे बाने मा थाई भारत पासे पोतनों काईमी बंधारण ना हतूं कारणे तो घड़वादू बाकी हतूं स्वतंत्र थाईये पची विचारिये ने स्वतंत्र था वक्ते आपना खाईदा ओ मोडिफाइड गवर्मेंट एक्ट ओफ इंडिया 1935 प्रमाणे हता अने यह मुझव काम थतूं हतूं पंदर्मी ओगस्ट ओगनी सो सूर्तालिस ना अप्रेश्वतंत्र थाया और ओगन्त्रिस ओगस्ट ओगनी सो सूर्तालिस ना एक ठाराव पसार करीने बंधारण रचना समीती नू गठन करवानू नक्की थायूं अने तेना चेर्में तरीके डॉक्टर बाबा साहे भीम राव आमबेट करने निम्वा माव्या। चोथी नमेंबर ओगनी सो सूर्तालिस ना रोज समीती ये बंधारण नो मुसद्दो तयार करीने कॉंस्टिट्यूट एसेमली एकले के समविधान सभाने सूप्रत करयो। चोथी नमेंबर ओगनी सो सूर्तालिस ना रोज समीती ये बंधारण नो मुसद्दो पहलो ड्राप्ट समविधान सभाने आपी दिधो। कितल बुदु काम ओछा दिवसों मा रात जागीने तेवो एकरी होशे ये विचार मागे तेवो मुद्दो छे। आ बंधारण समविधान सभा कूल 166 कार्य दिवस माटे मली अने बे वर्ष अग्यार महिना अने अधार दिवस पछी सभाए बंधारण नो सुिकार करयो। बंधारण ना 5, 6, 7, 8, 9, 6, 324, 366, 366, 371, 388, 31, 323, 334 आर्टिकल तारी 26 नवेंबर 59 न रोज आने बाकिना आर्टिकल 26 चानिवारी 59 न रोज अमलमा मुख्वामा आव्या हाथा। केटला का आर्टिकल स्तात कली अमलमा एकले मुख्वा पड़ा क्या आपड़ो शासन संभाड़ी लिदू हाथू। अने अमिजेटली जनी जरूर होई एवा आर्टिकल सापने स्विकारी लिदू अने आखो बंधारन 26 चानिवारी 59 न रोज स्विकारी। 24 में चानिवारी 59 न रोज 308 सभ्यों नी सम्विधान सभाए बंधारनी मूल बे नकलों मा सही करी। जार्या बंधारन नो 26 चानिवारी 59 न स्विकार थयो त्यारती बे फेरफारों भारत मा थया। एक सम्विधान सभा भारतीय संसक्त बनी गई एकले के इंडियन पार्लामेंट बनी। आने डोक्टर राजेंद्र प्रसाज जीए भारत गणतंत्र ना प्रथम राष्टपती तरीके नो होत्दो एतारिक की संभाड़ों। 25 में नवेंबर ओगनी सो पचास ना रोज सम्विधान समक्ष सभा समक्ष पोतानू आखरी वक्त व्यापना डोक्टर भीम राव आमबेटकर थोड़ा व्यतित था था। बंधारन सभा समक्ष जे काई अपायूं। एना थी तेवो व्यतित थाया एनू कारण जरा जानवाजे उचे। तेवो ने गलानी हती और ए गलानी तेमने शब्दमा ड्यक्त करी। आखरी व्यतित थायूं। On the 26th of January, 1950, we are going to enter into a life of contradictions. In politics, we will have equality and in social and economic life, we will have inequality. In politics, we will be recognizing the principle of one man, one vote, and one vote, one value. In our social and economic life, we shall, by reason of our social and economic structure, continue to deny the principle of one man, one value. How long shall we continue to live this life of contradictions? How long shall we continue to deny equality in our social and economic life? If we continue to deny it for long, we will do so only by putting our political democracy in peril. We must remove this contradiction at the earliest possible moment or else those who suffer from inequality will blow up the structure of political democracy which is assembly has to liberously built up. 26.06.1950 आपने आपने सव एक विरोधाबासी जीवन मां प्रवेश्वा जैरिया चीए. राजकी रिते समान्ता हशे, पन सामाजीक औने आर्थिक रिते असमान्ता थशे. अपने राजनिती मा एक मानस बराबर एक मत, अने प्रत्यक मत नु मुल्यस्थापीश्वु. पन आपना सामाजीक औने आर्थिक जीवन मा सामाजीक आर्थिक मालखा प्रमाणे एक मानसनु मुल्य पन थाई छे ये सिद्धान्तने नकारी काडिशु आपने क्या सुदी आउँ विरोधा बासी जीवन जीवीशु क्या सुधी आपने सामाजिक औने आर्थिक समानता ने नकारीशू जो आपने आने लामबो समय नकारीशू तो आपनी राजकी लोक्षा ही खत्रामा मुकाशे आपने वहलामा वहली तके आ विरोधा बास दूर करवो पडशे नहीं तर जे लोकों ने असमानता भोगवी पडशे ते जे ने आपने महा मैनते सिंची छे एवी राजगे लोक्षाही ने उखारी फैक्षे देशनी मुख्य औने भव्य प्रजासक्ताक दिन परेड दिल्ली खाते यो जाई छे औने तनु आयोजन रक्षामत्राले करे छे ते परेड राष्टपती जीना निवास्थान राष्टपती भवन्थी शरू थाई इंडिया गेट पासेती पसार थाई छे आ विशेस परेड प्रजासक्ताक दिन उत्सव नू मुख्य आकर्षन बनी रहे छे आ उत्सव त्रोण दिवस्चुदी चाले छे परेड दर्म्यान भारतनी रक्षा एतले के सेना क्षमता अने भारतनी सांस्कृतिक तथा सामाजिक वार्सानी जांकी आपरेड करावे छे भारतिय सेनानी नौ थी बार जुद्य जुद्य रेजिमेंट्स अने नौका तथा वायू सेना तेना विशिस्ट बेंड साथे तेमना कववत अने विशेस द्रेसमा बेंड साथे मार्च पास्ट करे छे आ मार्च पास्ट नी सलामी राष्ट पती जी जिले छे कारण के तेवो भारतिय सेनानी त्रणे पाक ना कमांडर इन चिफ एटले के वड़ा छे जुद्य जुद्य अर्ध लक्षकरी दलोना बार एकमो अने पोलिस दल पन आ परेड मा भाग ले छे बिटिंग रिट्रिट ए मिलिटरी समारंब छे जे हकिकत मा आपंडे अंगरे जो तरप थी वार्षामा मलव छे 1609 मा इंगलेंड ना जेम्स बीजा ने युद्ध पूरु थयाना संकेत रुपे अपातु एसन मान छे जेमा ट्रुप ड्रम वगालती, बिट्ध ड्रम्स अने शेरियों मा परेड थी अने साथो साथ द्वजने उतारी अने हत्यारों ज्यान करी महेलना दर्वा जा बंध करवामा आउता हाता युद्ध पूरु थयानी एक सांकेतिक परेड़ती जेने आज सुधी आपणे एम्नेम जालवी राखी छे अने 32 से आखो समारम पूरो थाई छे एव बतावा माटे बिट्ध ड्रम्स आथे बिटिंग रिट्रिट ए समारम नुँ आउजन थाई छे आजे बिटिंग रिट्रिट प्रजासताक परवनी उजवणी ना अन्ते जारे ओजोजाई छे त्यारे 30 दिवस सेतलेके 31 मी जानी वारी निसांचे आपना लशकरना त्रणे दलोना बेंड द्वारा एमा परेड थाई छे जे राईसिना हिल अने तेने जोडेला चोक थी विजै चोक अने त्या थी राष्टपती भवनना नोर्थ अने साउथ ब्लोक थी पसार थाई राजुपत तरफ समापन पामे छे आ समारोहना अतिती विशैस तरीके राष्टपती जी होई छे के जे ओ राष्टपती ना बोडी गार्ड ना घुरेस्वारोना दल द्वारा एसकोर्ट थाई ने समारोंग मा पधारे छे दलना कमांडर सलामी आपमानों हुकम करे छे अने तरत राष्टगीत जन गण मन लशकर ना बेंड द्वारा वागे छे लशकर विविद मिलिटरी बेंड, पाइप अने ड्रम बेंड, द्यूकल्स अने वाजिंत्रों गुंजी उठे छे अने एबाइड विद मी, मातमा गांदीजीना प्रियस्तोत्त्रों अने सारे जहां से अच्छा वगाडवामा आवे छे जोके आमा हवे फेरफार थेयो छे अने चल्ला बे वर्स्तिशू फेरफार थेयो, तेनी आपड़े आगडवात जानी छे एक सर समारं भात्राण दिवस दर्म्यान योजाई छे, तेने एवोड वितरन समारं कहे छे प्रजासताग दिवसनी संध्याए राष्ट पतिजी द्वारा भारत ये नागरीकोंने राष्ट्रिय सन्मान पत्म एवोड पर्पन करवामा आवे छे सवती उच्य राष्ट्रिय सन्मान भारत रत्न छे अने त्यारबाल पत्मविभूशन, पत्मभूशन और पत्मश्री गणाई छे जोके आ पत्मसन्मानों राष्ट्रिय सन्मान होवा थी तेमा कोई रोकड रकम के लाभो के कोई बस्ट्रेन नू कंसेशन मलतू न थे आसन्मान मा राष्ट्रपती जीना सेल साथे नी सनद एटले के सर्टिफिकेट अने एक प्राचिन पदक तता पदक नी रेप्लिका आप ममावे छे के जे तेवो राज्यना के राष्ट्रिय समार्म मा उपवस्त्र साथे पहरीशक है चा ओग्रिसो पंचाणोना सुप्रिम कोटना जज्जमेंट मुझब आ सन्मान मेड़वना र्यक्ती पोताना नामनी आगल के पाचल के क्या इपाण एन उल्लेक करीशक्ति ना थी पोताना लेटर हेड मा के कोई पुस्तक मा के आमन त्रण काड मा के पोस्टर मा पॉन ते सन्मान नो उल्लेक करीशकातो न थी जो उच्चतम न्यायलाईना आ आदेश नो उल्लंगन थाए तो ते व्यक्ति ने चे तवनी अपाई चे आने तेनु सन्मान परत पन लैशकाई चे आ सन्मान मेड़नान जेते वर्ष्नी व्यक्तियों नो परीचयाकती बुक अल्बत प्रकाशित करवामा आवे चे एवु न थी के प्रजासत्ताक तरीके आपणेज बारा आवे चे विश्वना घणा देशों छे एक पंदर्मी सद्धी थी आज रिते स्वतंत्रता माटे लड़त आपीने प्रजासत्ताक बल्या चे हाँ एकलो करूं कि विश्वनी बहु मुटी लोकसा ही ए भारत छे अने भारत जिवडा मुटा देशनी स्वतंत्रता माटमा गांधी अने तमना साथिवोनी अहिन सक लड़त निकार ने लोईनो एक पंद टीपू वहाद्यावगर थै ली छे एनो आपने बराबर ख्याल र प्रजासत्ताक थाया तेनी थोड़ी विगतापने मिडविये है स्पैन ना किंग फिलिप बीजाना शासन मा जीव था दरी पबलिक ओफ सेवन युनाइटेड नेधरलेंड्स मा थी 26 मी जुलाई 1581 मा स्वतंत्र थैल परंतु तेने प्रजासत्ताक बनता खणा वर्षो ला तेमाजित मुक्त थैल किंग्डम ओफ होलेंड तो 5 मी जून 1806 मा गनतंत्र बन्यूं। मा थी मुक्त थैल तो युनाइटेड स्टेट्स चोथी जुलाई 1776 मा दिव से ग्रेट बिटन मा थी मुक्त थैल बारत 26 जानिवारी ओगनिसो पचास ना रोज प्रजासत्ताक बन्यूं। तो इजिप्त 1903 मा, सुदान 1956 मा आने पाकिस्तान पन 1956 मा प्रजासत्ताक राष्टे बन्यूं। नोध्वा जेवुझे के पाकिस्तान आपना करता एक दिवस भेल्लू स्वत अंत्र थायूं होतूं। चाउदमी तारीखे, चाउदमी ओगस्ट, 1916 परन्तु तेने राष्ट्रनू बन्धारण खडता नव वर्ष लाग्या। पाकिस्तान नू बन्धारण 156 मा बन्या पची, 117 तेर मा, 119 मा अने चल्ले 2008 मा बलायूं। अने 2008 मा नागरिक मताथी कार साथेनू बन्धारण अमल मा व्यूं। भारतना गनतंत्र दिवसनी विश्वेस्ताओ आपने चडब्तिनों धिये। आश्चरे निवात एचे के भारतनू बन्धारण प्रिंटेड थयू नोटूं। पन हस्ताक्षर मा केली ग्राफिक स्टाइल मा लख्वामा आवेलूं। तेनी बे नकलो तयार्थाई हिंदी मा अने अंग्रेजी मा। बारतना पार्लामेंट हाउस मा एबन्ने हाथे लखेली नकलो ने साच्वी राख्वामा आवेल छे। हाथे लखेल बंदारणना प्रत्येक रुष्ट पर केली ग्राफिक चित्रों करवामा अवेया छे। अने ते चित्रों बनावनार बे चित्रकारों गुरुदेव टागोर ना शांतिनेकेतनना बेहर राम मनोहर सीहा अने नंदलार बोज आता। जारे केली ग्राफिक लखार श्री प्रेम बिहारी नारायन रायजादा द्वारा थायल छे। आ बंदारन नू प्रिंटिंग देहरादुनमा थाय। अने फोटो लिथोग्राफि सर्वे ओफ इंडिया द्वारा थाय। अनेक नकलमा बंदारन नू उत्पादन शरुत था पांच वर्ष लागया हाता। बी जो मुत्तो भारत स्वतंत्र थाया पची तेनू बंदारन घडाता बे वर्ष अग्यार मैना अने सत्तर दिवस लागया। भारत पिश्वनी मोटामा मोटी लोक्षाही छे अने तेनू बंदारन बनावता आटलो समय लागये ते सहज छे। सरकारी रेकोर्ड़ मां बंदारन अमल मां आव्यानी ओफिशल तारिक 26 जानिवरी उगनी सो पचास सवारना दसने अड़ार मिनिट छे। भारत ना प्रतम राष्टपती तरीके डॉक्टर राजेंद्र प्रसाल जीनो कार्यकाल 26 जानिवरी उगनी सो पचास ना रोज गवर्मेंट हाउस खाते ना गर्बार होल थी शरू थयो। पांचमू प्रजासताक दिवसने पहली परेड दिल्ली खाते 26 मी जानिवरी उगनी सो पंचावन रोज राजपत खाते इजवा मावी के जमा पाकिस्तान ना पहला गवर्नर जंडल सी मलिक गुलाम मुहमद ने गेस्ट ओफ ओनर तरीके आमंत्रणा पमाव्य। चठू भारतीय बंधारन ना घडवया एकले के आर्किटेक ओफ इंडियन कॉंस्टिटूशन डॉक्टर बाबा साहे भीमराव आमबेड कर के हुआई तेवो बंधारन डुचना समीतिना चेर्मेनता न तेवोने स्वतंत्र भारतना पहला लो एंड जस्टिस मिनिस्ट तरीके नियुक्ट करवामा आवेहाथा। सात्मो त्रोण दिवस माटे गणतंत्र परड़ी हो जाई छे त्यमा चल्ले दिवसे बिटिंग रिट्रिट समारो यो जाई छे त्यमा एक गीत मेंड द्वारा वगाडवामा आवे छे जे अबाइड वित मी के वाई छे ते महात्मा गांधी जी ने प्रिय स्तोत्त्र छे हकिकत मा ते क्रिश्चन स्तोत्त्र छे के जे नवमी सदी मा स्कोटिश कवी हेंडरी फ्रांसी से लखेल छे अने विलियम हेंडरी मोंक द्वारा ए स्वरबत दथायू छे जोके आलनी सरकारे आग इतने वर्षों पची समरम माती दूर करियू छे अने तेना स्ताने कदम कदम बढ़ाये छा अने वंदे मातरम वगाडवनू शरू करियू छे सोशेल मीडिया ये हूँ कई हूँ क्या तो बाइबल माती लेवाये हूँ छे अने ए वात उपर विचारना चाली हकिकत मैं बाइबल माती लेवाये हूँ ना थी स्कोटिश कवी द्वारा लखाये हूँ छे अने आ एबाइड विट मी ए अंग्रे जी स्तोत्र नो खूँच सुन्दर अर्थ थाए के इश्वर हूँ नवो नवो भारावेव छूँ तुमारी साथे रहे चे आँख खुली राखीने, कान सर्वा राखीने, हूँ समाज मार रही शकूँ, सवनो आदर पामी शकूँ और सवने आदर आपी शकूँ, त्यारे भगवान तुमारी भेगो रहे चे वो शोए कहूँ तु तेम, पांख खुली ने हूँ अर त्याना उडवाने कोशिस करू जू अने एमा क्याई पन विपत्ती आवे, तो तुमारी साथे रहे चे, एवो तेनो अर्थ थटो होतो The traditional Christian hymn, Abide With Me, which was reportedly a favourite of Mahatma Gandhi, has been dropped from the list of tunes for this year's Beating the Retreat Ceremony. The tune had been played at the annual ceremony every year since 1950. Abide With Me is played by the masked bands at the end of the ceremony and this year, there are three tunes without it instead of the four tunes played last year including the hymn. The three tunes to be played by masked bands this year are Kadam Kadam Badhaye Jaa, Drummer Skoll and Eh Mere Vatan Ke Logo. The four tunes last year were Bharat Ke Jawan, Kadam Kadam Badhaye Jaa, Drummer Skoll and Abide With Me. In 2020, the hymn Abide With Me was initially dropped from the list but was again retaken in the final list after a protest from a cross-section of the public on social media. In addition, Vande Mataram was played for the first time at BTR in 2020. Beating the Retreat is a centuries-old major tradition, going back to the days when troops disengaged from battle at sunset. Abide With Me was written in the 19th century by Scottish poet Henry Francis Light and composed by William Henry Monk. Beating the Retreat is performed every year on the evening of January 29th at Vijay Chowk. As per reports, there are 24 buglers, 44 trumpeteers and 75 drummers participating this year. About 30 to 35 tunes are played at the ceremony every year, some of which are changed. But Abide With Me has always been there. This year's BTR will also see two new attractions. Those are Drone Show and Laser Show coinciding with the 75th year of Independence. Subscribe to One India Channel and never miss an update. 8. प्रजासत्ताक दिन ए पूर्ण स्वराज दिवस नू स्मरण करवानों दिवस चे, कारण के बिर्टिश शासन दर्म्यान ना भारत मां चल्ले ओकनी सो त्रीस मां पूर्ण स्वराज दिवस उजवा मादे होतो। प्रजासत्ताक दिवस न रोज जाने ए दिवस चरिता अर्थ थयो होई ते उसवने एसास थयो। पंदर्मी ओगस्ट भारतना वड़ा प्रधान राष्ट्रने लाल किल्ला परती संबोधन करे चे, जारे प्रजासताक दिने राष्ट्रपती जी राष्ट्रने संबोधन करे चे। ज़रा समझ ये तो भूस्पोष्ट चे के पंदर्मी ओगस्ट स्वतंत्रतानो दिवस चे एटले प्रजाना प्रतीनी दी छे ए आक्का कालिक्रमनी अंदर मुख्य रहे चे। जारे प्रजासताक दिन ए बंधारणना अमल माटेनो स्वतंत्रताया पन बंधारण करनारना अमल माटेनो होवाथी बंधारणी ये वडा तरीके राष्ट्रपती जी त्रणे दिवसना समारंभमा मुख्य रहे चे। जस्मू प्रतिष्ठित एवोड अर्पणनू आ दिवसोमा महत्व छे जमाशोक चक्र, वीर चक्र, मावीर चक्र, परमवीर चक्र, किर्ती चक्र, नियत जाहरात प्रमाणेना लायक उमेल द्वारोने अर्पण खर्वामा आवे चे। पद्मा एवोर्ज हवे सगवर्ता माटे थाईने, जाहर 25 मी जानिवारी ये थाई चे, पर पछी वर्ष दल्म्यान एक विशेस समारंभ राष्टपती भवन्ना दर्बार होल मा योजाई चे, अने तेमा अर्पण कर्वामा आवे चे। राष्ट प्रतेनी आपनी फरज अदा कर्वानी वाद याद रहे इटले आजनो दिवसु जुझवाई चे, आपनी हकनी मागनी अवश्यक करी शक्किये, पन आपनी फरज अदा कर्या पछी। समझवाजेवू ये चे, के प्रजासता परवःiste देश उपर बंधारं आवें, तो मने शुँं, मने असर ए, के हों ज्यां च्भू, ज्यारे च्छू, जेवो च्छू, क्यारे त्याना नियमों, त्यानों बंधारन, वों अक्षर सख पालन करू, ए मारू प्रजासता चे दर एक संस्थाने पोतानु एक बंधारन होई छे दर एक घर ने एक वण लख्यू बंधारन होई छे एविजरी थे जारे जान होई ये त्यारे ए संस्थाने के ए जग्याने पोतानु एक बंधारन होई छे मन्य नियम होई छे आम कराई और आम न कराई ये नू आपने पालन अदाकरी कहवाए राष्ट माते कशुच करवानी बहु जरूर ना थी आपने पोते स्वस्थरी ते शांती थी रही ने निती नियमनु चुस्त पणे पालन करी ने अन्य कोई भंग करे छे के तेने सामु जोया अगर एक फरच तरीके आपने तरेक नियमनु पालन करीए तो हूँ मानुच हूँ के प्रजासताक परवना साच्चा आपने वारसदार के भाईए आजने दिवसे आपने बूलिये जय हिंद पर मननी अंदर ये भी प्रार्थना करीए के मारार हिंदनु जिट्टो जय थाए जय हिंद जय जगत के लाईए झाया है, झाया है, झाया है झाया है